स्वागत है मित्रों आपका मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है नीलेश कुमार सिंह। देखिए नया अध्याय लेके आया हूं आपके पास, पृथ्वी हमारा विकास। एंड दूसरा अध्याय जो मैंने आपसे कहा था सर आपको एनसीईआरटी हिंदी में पढ़ाया जाएगा, तो वो हमने शुरुआत कर दी है। आज हम पढ़ेंगे ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर। ये देखिए ये पृथ्वी है और ये अपने अक्ष पे इस तरह से झुकी हुई है। इसकी वैल्यू मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, आपको पता भी होंगी, 23.5 डिग्री। पृथ्वी अपने अक्ष पे तेईस, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ डिग्री से झुकी हुई। अब देखिए ये चीज सबसे पहले समझ लीजिए, ये दर्शा रहा है ग्लोब। ग्लोब क्या होता है सर? ग्लोब जो होता है वो आपकी पृथ्वी का एक छोटा वर्जन कह लीजिए, तो एक छोटा वर्जन होता है वो कहलाता है ग्लोब। अब देखिए ये चीज यहाँ पे पड़ेगा, हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है, यानी कि आपकी जैसे गेंद होती है पूरी तरह से उस गेंद जैसी नहीं, बल्कि इसको यहाँ से और यहाँ से दबा के जब छोटा थोड़ा सा चपटा कर दीजिए तो आपकी गेंद का शेप थोड़ा सा कुछ कुछ ऐसा आ जाता है। तो यह उत्तरी एवं दक्षिण ध्रुव पर थोड़ी चपटी और मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। और इसी शेप की बात हुई थी तो हमने आपको बताया था सर इसको कहते हैं भू आभ। अगर आप भू आभ नहीं जानते हैं तो आप पिछले अब इसका जो वीडियो है उसमें जाके आप देख लीजिए, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि हमारी पृथ्वी कैसी दिखती होगी। अब देखिए जो ग्लोब होता है ना, ये किसी कई प्रकार के आकार और प्रकार का आता है। कोई बड़ा ग्लोब होता है, कोई पॉकेट में आप रख सकते हैं, कुछ ग्लोब तो ऐसे भी होते हैं सर उसमें आपने हवा भरी और आप उसको लेके कहीं पे चल दिए, ठीक है। अब ये देखिए ये जो दो टर्म्स है ये समझ लीजिए, इसका उपयोग क्या है, अक्षांश एवं देशांतर। आपने देखिए सबसे पहले समझ लीजिए, आपने कभी ना कभी ओला, उबेर, इन सब में आप घूमने जाते होंगे, तो इनको पता कैसे चलता है कि आप कहाँ पे हैं? तो इनको पता चलता है सर आपके अक्षांश एवं, एवं देशांतर। जैसे आपका कभी-कभी इंटरनेट नहीं आ रहा होता है तो आप मोबाइल के एसएमएस से भी आप बुकिंग कर पाते हैं। तो होता क्या है कि आपका मोबाइल जिस भी लोकेशन में जीपीएस इस तरह से काम करता है कि आपका अक्षांश और देशांतर उनको मैसेज चला जाता है और आ, वो जो आपकी उनकी कैब है वो आपके पास आ जाती है। तो समझते हैं पहले कि अक्षांश और देशांतर का वो उपयोग कैसे करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आइए इस चीज को समझते हैं। सबसे पहले ये देख लीजिए पृथ्वी क्या कर रही है सर, ये झुकी हुई है अपने अक्ष पर। कैसे सर? अक्ष पर। अब देख लीजिए ये जो आपका जो पृथ्वी है, ये आपका जो है वो सूर्य है। पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, हर समय इसी तरीके से ये झुकी रहती है, किसी भी टाइम पे ये झुकी रहती है इस तरह से। और ये जो आपका ये प्लेन बना रही है, जो सपाट प्लेन बना रही है, इस प्लेन से इसका झुकाव कितना है सर? इसका है सर, ये देखिए ये जो इसे परपेंडिकुलर का ड्रॉ करेंगे तो इसके साथ इसका जो एंगल बनेगा 23 एंड हाफ डिग्री बनेगा, ठीक है दोस्तों। ये हमने समझ लिया कि अक्ष क्या होता है। और भी अक्ष को और अच्छे से इनफैक्ट मैं एनिमेटेड वीडियो के साथ आपको अगला जो मैं वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि वहां पे हमें डिस्कस करना है आपसे, वो है पृथ्वी का जो भी गतियां हैं, पृथ्वी की गतियों के बारे में डिस्कस करना है, इसलिए मैं इसको अभी थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस नहीं कर रहा हूं। किनको डिस्कस नहीं कर रहा हूं? घूर्णन और परिक्रमण। तो अगले वीडियो में जरूर आपको बता दूंगा सर किस तरीके से पृथ्वी की गतियां हैं जो अलग अलग हैं। फिलहाल जो हमारा डिस्कशन है सर वो अक्षांश और देशांतर तक है, इसलिए मैं वहां पे नहीं जा रहा हूं। तो ये चीज देखिए आपने समझ ली। अब देखिए थोड़ा सा ये यहाँ पे आ जाइए, ये देखिए एक सुई ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थित होती है जिसे अक्ष कहते हैं। ग्लोब के वो दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है, उत्तर एवं दक्षिणी ध्रुव। ये देखिए ये जो दो जो बिंदु हैं इसे उत्तर ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। ठीक है दोस्तों, लेकिन पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती, वो अपने अक्ष पर चारों तरफ घूमती है, जो एक काल्पनिक रेखा है। मतलब हमारी एक्सिस तो की बात तो हम करते हैं, लेकिन वो एक काल्पनिक रेखा है। अब ये देखिए इस काल्पनिक रेखा की हम बात कर ले, सबसे पहले हम बात करते हैं सर, ये देखिए ये है आपका लैटिट्यूड या फिर अक्षांश। क्या है सर? अक्षांश। ठीक है, अब समझने की कोशिश करिएगा क्या होता है। ये हमारी पृथ्वी है, हमने क्या किया बीच से इसके एक, एक लाइन खींच दी। ये इनफैक्ट मैं इस वीडियो में दिखाता हूँ, ये देखिए ये आपकी पृथ्वी है। ठीक है दोस्तों, ये हमने बीच से एक रेखा खींच दी और ये पूरा कंप्लीट वृत्त होता है दोस्तों, ये कंप्लीट वृत्त होता है। इसको हम क्या कहते हैं सर? विषुवत रेखा। क्या कहते हैं सर? विषुवत रेखा, विषुवत रेखा या फिर विषुवत वृत्त। क्यों? क्योंकि पूरा एक पूरा वृत्त बनाता है जो पृथ्वी के बीचों बीच से गुजरता है। ठीक है, तो इसके इधर वाले हिस्से को आपको पता है, दिशा की बात करें अगर तो ये है देखिए आपकी उत्तर दिशा, ये है आपकी दक्षिण दिशा, ये है आपकी पूर्वी दिशा और ये है आपकी पश्चिम दिशा। क्या है सर? पश्चिम दिशा। तो इसके इधर की बात कर ले तो ये कौन सा है सर? ये देखिए ये है आपका उत्तरी गोलार्ध। क्या है सर? उत्तरी गोलार्ध। और इसके इधर आ जाते हैं तो ये क्या है सर आपका? ये है दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं इसे। ठीक है दोस्तों, तो विषुवत वृत्त जो है ये पृथ्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाता है। ये कोई ऐसा नहीं है कि ये वृत्त बना हुआ है एक्चुअली, ये काल्पनिक वृत्त है। जैसे आपने मूवी इस वक्त देखते हो ना कि सारी घटनाएं काल्पनिक है, इस, इसका आ, सच्चाई से कोई लेना देना नहीं, तो ये काल्पनिक है लेकिन ये आपके जीवन में असर डालता है एक तरीके से। आपका जितनी भी साइंस लगाई गई है इसको कहीं ना कहीं उसका उपयोग होता है विषुवत वृत्त में, जो भी आपके सैटेलाइट का मोशन हो है इन सारी चीजें हैं। तो ये देखिए हमने काल्पनिक रेखा खींच ली। ठीक है, तो ये अलग अलग स्थान को बताने के लिए एक महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है। ठीक है दोस्तों, अब एक चीज समझ लीजिए कि देखिए जो ये विषुवत रेखा है ना, इससे हमें सपोज कि यहाँ के देखिए आपको ये पता ही है यहाँ का उत्तरी ध्रुव है सबसे उत्तर में, क्या है सर? ये उत्तरी ध्रुव है। और ये क्या है सर आपका दक्षिणी ध्रुव। क्या है सर? दक्षिणी ध्रुव।
ठीक है। अब विषुवत रेखा से ध्रुवों की स्थिति कैसे पता करते हैं सर? देखिए ये हम इससे समांतर वृत्त खींचते चले जाते हैं, समांतर वृत्त खींचते चले जाते हैं, तो आप ये पाएंगे। देखिए समांतर वृत्त को समझने के लिए समझिए समांतर रेखा क्या होती है। दो समान रेखाएं समांतर कब कही जाती है? जब इनके बीच में किसी भी वक्त में जो दूरी होती है वो समान रहती है। इसी तरीके से अगर दो वृत्त समांतर कब है? जब इनके बीच में किसी भी टाइम पे जो दूरी होगी वो समान होगी। और ये देखिए इनकी जो साइज है वो छोटा होता जा रही है और अल्टीमेटली यहाँ पे जो है वो जीरो होती जा रही है। तो हम ये कहते हैं कि सर जो ये आपके समांतर वृत्त है ना, अब देखिए ये जो वृत्त सबसे पहले ये आ, समांतर वृत्त है, ये लास्ट आखिरी में जाके उत्तर ध्रुव पे इनकी जो आ, लंबाई है वो जीरो हो गई। अब ये देखिए ये इसलिए अब ये क्योंकि समांतर वृत्त है तो इसको हम क्या कहेंगे सर? अक्षांश। क्या कहेंगे सर? अक्षांश या फिर समांतर रेखाएं। ओके दोस्तों, इसी तरीके से साउथ में भी आते हैं हम, ये बढ़ते चले जाते हैं इस तरह से देखिए रेखाएं खींचते चले जाएंगे। ये मैं पूरा नहीं ड्रॉ कर पाया, ये देखिए पूरा तब तक यहाँ पे जीरो नहीं हो जाता। तो विषुवत वृत्त जो है ये क्या दर्शाता है सर? सबसे पहले समझ लीजिए ये दर्शाता है आपके शून्य अंश को। क्यों? क्योंकि सबसे बीच में तो हमने इसको एक स्टैंडर्ड वैल्यू दे दी, शून्य अंश हमने कह दिया कि ये शून्य अंश अक्षांश को विषुवत वृत्त दिखाता है। ये जीरो आपका डिग्री है, क्या है सर? जीरो डिग्री है, ठीक है। इसी प्रकार जो है आपका नब्बे डिग्री, ये देखिए ये यहाँ से देखिए पूरा अगर आप ये पूरा आ, सर्कल घूम के आते हो तो आपको पता है एक सर्कल में पूरा घूमने पे जो कितना हम घूम जाते हैं सर, 360 डिग्री घूम जाते हैं। तो यहाँ से लेके तो सर आप वन फोर्थ ही जा रहे हैं, तो सिक्स सिक्सटी बाई फोर आप एक्चुअली 90 डिग्री यहाँ से यहाँ तक जा रहे हैं। तो हम क्या कहते हैं सर 90 डिग्री, क्या कहते हैं सर 90 डिग्री डिग्री या फिर 90 अंश जो है, 90 अंश उत्तर अगर आप जाएंगे तो ये क्या दर्शाएगा सर? उत्तर ध्रुव को। और 90 अंश अगर आप दक्षिण जाएंगे तो ये क्या दर्शाएगा सर? दक्षिणी ध्रुव को। तो ये आपको समझ में आ रहा है ना? अगर समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा, फिर से वीडियो बना के आपका ये भाई आपके लिए डालेगा। अब देखिए विषुवत वृत्त जो है इसके उत्तर में सभी समांतर रेखाएं जो हैं, ये मैं थोड़ा सा हौच-पौच हो गया, ये देखिए ये विषुवत वृत्त है, इसके आ, उत्तर में और दक्षिण में जो ये समांतर रेखाएं हैं, ठीक है दोस्तों, तो हम इसको क्या कहेंगे? देखिए ये उत्तर में है समांतर रेखा, तो हम क्या कहेंगे सर इसको क्या, जैसे ये सारी रेखाओं को क्या कहेंगे सर? ये है सर आपकी उत्तरी अक्षांश। क्या है? उत्तरी अक्षांश। इसी तरीके से ये सारी रेखाओं को कहेंगे, कहेंगे सर ये दक्षिणी अक्षांश है, अक्षांश। तो ये समझ में आया आपको दोस्तों? तो अब आप ये समझ लीजिए, ये देखिए एक छोटी सी चीजें मैंने आपको बता दी। आइए थोड़ा सा अब मैं बुक में आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यही सारी बातें यहाँ पे हैं जो मैंने आपको शॉर्ट में बताई थी। तो ये आप अभी इसको एक बार रीडिंग मारेंगे ना तो आप तुरंत आप समझ जाएंगे कि क्या ये बेसिकली कहना चाह रहा है। यहाँ तक मैंने आपसे सारा कुछ डिस्कस कर लिया है।
कि देखिए ये विषुवत वृत्त क्या होता है, अक्षांश समांतर रेखाएं क्या होती हैं। तो ये चीज़ देखिए, ये सारी चीज़ें यहाँ तक मैंने आपसे डिस्कस कर ली। और आपको एक बता दूं, अपने स्थान से ध्रुव तारे का कोण मापकर आप किसी स्थान का अक्षांश जान सकते हैं। इस पे कभी भी प्रश्न बन सकता है, तो इसलिए दोस्तों कंफ्यूज मत होइए। अब देखिए समांतर रेखाओं की बात हो रही थी, अब देखिए ये फिगर था मैं आपसे डिस्कस कर रहा था, तो अब समांतर रेखाओं के बारे में कुछ और खास बात कर लेते हैं। देखिए समांतर रेखाएं बहुत ज़्यादा उपयोग भी होती हैं। जैसे आपको मैं बता दूं, जैसे 24 अंश समांतर रेखा, ये वो रेखा है जिसे पाकिस्तान कहता है कि सर इंडिया और पाकिस्तान के बीच का विभाजन का एक्चुअल जो रेखा है वो ये है। भारत इसे नहीं मानता है, वो एक अलग चीज है। इसी तरीके से 70 अंश समांतर रेखा जो है, 70 अंश समांतर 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 आप ये लिख लीजिए, समांतर ये किसको बांटता है सर, ये उत्तरी एवं दक्षिणी लिखते जाएगा। देखिए दोस्तों ये छोटी छोटी इंफॉर्मेशन जो इंफॉर्मेशन है जो मैं आपको एग्जाम ये बुक पढ़ाते पढ़ाते देता जाऊंगा, और ये आपको एग्जाम में कभी भी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है। वियतनाम, तो कभी प्रश्न आ जाए ना सर सत्रह अंश समांतर किसको बांटता है, तो सर आप बोल देंगे उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम। इसी तरीके से अड़तीस अंश समांतर ये किसे बांटता है सर, ये बांटता है आपके उत्तर और दक्षिण कोरिया को। इनफैक्ट आपके पास आया था अपने 10 डिग्री चैनल की बात हुई थी, वो 10 डिग्री चैनल एक्चुअली इसी को ही 10 डिग्री आ, मैं लिख देता हूँ, 10 डिग्री चैनल किसको बांटता है, तो आपके आपको पता है सर अंडमान एंड निकोबार को ये बांटता है। तो ये प्रश्न आ चुका है आपके आईएएस का सवाल है 2015 का, प्रीलिम्स का ये सवाल आप चेक कर सकते हैं। तो मैं बता दूं, देखिए ये चीज इसी अक्षांश की ही बात हो रही है कि सर 10 डिग्री 10 अंश अक्षांश किस जो आपके आइलैंड से उनको बांटता है, तो ये चीज आप समझ लीजिए थोड़ा सा। उसके अलावा देखिए थोड़ा सा हम आगे बढ़ जाते हैं। अब ये तो हो गए आपके चीजें, इसके बाद देखिए थोड़ा सा मैं आ जाता है कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण जो आपके आप अक्षांश हैं, क्योंकि देखिए उत्तर वाले को हम क्या कहते हैं सर उत्तरी अक्षांश, दक्षिण वाले को दक्षिणी अक्षांश कह रहे थे। तो कुछ इंपॉर्टेंट अक्षांश है जिसकी हम बात कर रहे थे। ये देखिए ये है आपका इक्वेटर, और ये देखिए आपका ये इक्वेटर हो गया। और तो दोस्तों देखिए मैं आपको ये बता रहा था, सॉरी मैं थोड़ा सा रुक गया था, ये आपका जो विषुवत वृत्त है। अब देखिए अब क्या हुआ, हमने क्या किया, आप देखिएगा ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको 23 एंड हाफ डिग्री पे हमने क्या बोला सर, ये है आपका कर्क रेखा। क्या है सर, कर्क रेखा कहाँ है सर, इसका वैल्यू क्या है सर, 23.5 अंश उत्तर। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसके बाद आप आ जाते हैं और आगे हम बढ़ते हैं थोड़ा सा एक्सप्लेन। ये देखिए ये है आपका दक्षिण ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, इसको हम क्या कहते थे सर, मकर रेखा। क्या कहते थे सर? मकर रेखा। तो मैं और थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। उसके बाद और इम्पोर्टेंट चीजें हैं। अब देखिए ये जो आपने कर्क रेखा और मकर रेखा, जो हमारा सूर्य है ना, ये पूरे कभी यहाँ पे होता है, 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 इससे इधर नहीं जाता और इससे इधर नहीं जाता। तो यहाँ पे जो भी रेखा सूर्य की पड़ती है ना, जो सूर्य की रोशनी पड़ती है, वो सर टेढ़ी लाइन जाती है। टेढ़ी लाइन के चलते क्या होता है सर, यहाँ पे ज्यादा एनर्जी नहीं पहुंच पाती, तो यहाँ पे ऊष्मा ज्यादा नहीं बन पाती, ऊष्मा ज्यादा यहीं पे रहती है। ठीक है दोस्तों, और क्योंकि सूर्य क्योंकि इसी दिशा के बीच में रहता है, तो इसलिए देखिए देख समझ लीजिए कि यहाँ पे जो है सबसे ज्यादा गर्मी पड़ती है, और हम क्या कहते हैं सर, ये है आपकी उष्ण कटिबंध। उष्ण कटिबंध यानी गर्मी से बंधा हुआ ये एरिया है आपका, क्योंकि सूरज किसी भी टाइम पे ज्यादा से ज्यादा इधर और ज्यादा से ज्यादा इधर मूव करता है। ठीक है दोस्तों, अब ये चीज आप समझ लीजिए, तो इसलिए इसे कहते हैं उष्ण कटिबंध। अब उष्ण कटिबंध में क्या होता है, देखिए कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच के सभी अक्षांश पर देखिए सूर्य वर्ष भर दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है, कभी इधर होगा, कभी इधर होगा, कभी इधर होगा, इस तरह से सन आपका मूवमेंट करता रहता है। तो इसमें सबसे अधिक अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है, तो इसे हम कह देते हैं सर उष्ण कटिबंध। अब देखिए थोड़ा सा और हम आगे बढ़ जाते हैं। देखिए ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्री कैप्रिकॉर्न के बाद आ जाइए आप थोड़ा सा आगे, तो इसमें और एक्सप्लेन नहीं किया तो मैं आपको बुक का फिगर दिखा देता हूँ। ये देखिए उष्ण कटिबंध, ये विषुवत रेखा है, ये आपका मकर रेखा है, कर्क रेखा है, तो इसको कहते हैं सर उष्ण कटिबंध। सूर्य पूरे टाइम इसके बीच में कहीं पे होता है। उसके अलावा ये देख लीजिए, ये है उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध। यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या होता है कि कर्क रेखा के बाद और मकर रेखा के बाद, इनके बाद, ठीक है, कभी भी सूर्य सिर के ऊपर नहीं आ पाता, टेढ़ा आता है। अब टेढ़ा आएगा तो क्या होगा सर, देखिए जो भी सूर्य की गर्मी होगी वो ज्यादा एरिया में फैल जाएगी, ज्यादा जगह में फैल जाएगी। उसके चलते क्या होगा कि पर यूनिट एरिया यानी कि पर यूनिट पे जितनी ऊष्मा जो सूर्य दे रहा होगा वो कम हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए गर्मी कम होगी, इसलिए इसको शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं इसको, क्योंकि अब ये उत्तरी दिशा में तो उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, और इसे कहते हैं दक्षिणी शीतोष्ण शीतोष्ण कटिबंध। कहाँ से कहाँ तक है सर ये 23 एंड हाफ डिग्री दक्षिण से छाछठ दशमलव पांच या सिक्सटी सिक्स एंड हाफ डिग्री दक्षिण। उसका देखिए ये दो रेखाएं दक्षिण शीत कटिबंध और उत्तरी शीत कटिबंध, उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को ये के साइड में ही आता है। इधर के में सबसे ज्यादा ठंडी पड़ती है इधर में और इधर में। तो ये देखिए कुछ समांतर महत्वपूर्ण अक्षांश या समांतर रेखाएं, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा और दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा, विषुवत वृत्त के छाछठ डिग्री हाफ एंड उत्तर में और उत्तर ध्रुववृत्त और विषुवत रेखा के छाछठ एंड हाफ दक्षिण में दक्षिण ध्रुववृत्त। तो ये देखिए ये चीज मैंने आपसे बताई थी कि क्या चीजें होती है, तो यहाँ पे आप ये पढ़ लेंगे, आपको अब ये समझ में आ जाएगा। उसके बाद आते हैं देशांतर क्या है। अब देखिए ये हमने आपसे डिस्कस कर रहे थे, ये हमने अक्षांश डिस्कस किया था आपसे, अब देशांतर डिस्कस करते हैं। अब ये देखिए धरती को हमने क्या किया, ये बांट दिया हमने अलग अलग, ये हमने लाइन खींच दिया हमने उत्तर ध्रुव से दक्षिण ध्रुव की तरफ, ठीक है, दक्षिण उत्तर से दक्षिण ध्रुव की तरफ जोड़ने के संदर्भ में एक रेखा को हमने खींच दिया, ठीक है। और इन संदर्भ रेखाओं को क्या कहेंगे सर हम, देशांतरीय याम्योत्तर, ठीक है दोस्तों। ये देखिए हमने रेखा खींच दी ताकि, क्योंकि देखिए जब इस तरह से अगर हमें दिखाना था, मान लीजिए कोई जगह थी, या फिर मान लीजिए ये हमने खींचा हुआ है आपका रफ डायग्राम बना रहा हूँ कि मान लीजिए ये है आपका विषुवत रेखा, एंड सपोज कि विषुवत रेखा में कोई पॉइंट यहाँ पे और कोई पॉइंट यहाँ पे, हम कैसे बताएंगे सर ये पॉइंट यहाँ पे है? अगर विषुवत रेखा पे कोई पॉइंट हमें बताना है कि एग्जैक्ट बताना है कि यहाँ ये वाले पॉइंट की बात कर रहे हैं, तो हमें कोई एक ऐसी रेखा चाहिए जो ये हमें बता दे सर कि ये ये देखिए ये यहाँ पे है, ये पोजिशनिंग। तो इसकी जो पोजिशनिंग होती है ना, तो इसकी पोजिशनिंग को ही बताने के लिए हम इस काल्पनिक रेखा को खींचते हैं ताकि एक जाल जैसा बन जाता है पृथ्वी के चारों तरफ। तो ये वही जो है ये रेखा है जिसको हम कहते हैं सर याम्योत्तर, देशांतरी याम्योत्तर, ठीक है। अच्छा, इनके बीच के दूरी को देशांतर के अंशों में मापा जाता है, ठीक है। इनके बीच की जो दूरी होती है ना, इसको देशांतर के देशांतर के अंशों में मापा जाता है। अब ये देखिए प्रत्येक अंश, जो प्रत्येक अंश होता है ये कितना बताता है सर, ये बनाता है, ये एक अंश में की बात कर ले तो सर होता है साठ मिनट। कितना होता है, साठ मिनट। इसका उपयोग क्या है, और एक मिनट में आपको तो पता ही है कितना जो सेकंड होता है, मिनट इक्वल टू साठ सेकंड। तो इसका उपयोग क्या है सर, मैं दो आपको बताऊंगा अपने अगले, अभी इसी चैप्टर में ही बताऊंगा थोड़ी देर बाद। तो आप ये देख लीजिए, इसको बांट दिया गया, ये जो आपके डिस्टेंस है इसको एक अंश को जितना भी एक डिग्री ये मूव करता है तो ये बांट दिया गया साठ मिनट और एक मिनट को साठ सेकंड में, ठीक है दोस्तों। तो ये देख लीजिए। अब ये देखिए ये जो आपकी पृथ्वी है इसे बांटते चले गए ताकि हमें कोई भी पॉइंट एक्सप्लेन करना पड़े। अब देखिए ये जो सारी रेखाएं थी उसमें से अब एक जो हमने रेखा मान ली, जो हमारे स्टैंडर्ड था वो से हमने मान लिया। ये देखिए आ जाते हैं, इसमें हमने बोला सर ये वाली जीरो डिग्री है। जीरो डिग्री की बात हमने इसलिए की यहाँ पे, एक चीज समझ लीजिए, क्योंकि देखिए सारी रेखाओं का जो लेंथ था, जो लंबाई थी वो बराबर थी। ये देखिए अर्धवृत्त बना रही है ये, ये देखिए ये अर्धवृत्त बना रही है, क्या बना रही है सर, अर्धवृत्त।
अब ये अर्धवृत्त जब बना रही है दोस्तों, अब ये देखिए, ये जो सब उसके बाद बता दो, ये जो ये वाली आपकी समांतर रेखाएं थी, ये तो पूर्ण वृत्त बनाई थी, तो ये एक डिफरेंस भी है। कभी प्रश्न आ जाए ना तो आप बोल सकते हैं कि सर ये पूर्ण वृत्त बनाती है, ये अर्धवृत्त बनाती है। तो यहाँ से यहाँ तक की बात हो रही थी सर, तो ये देखिए ये आधा मूवमेंट किया तो ये इसलिए बन गया सर, ये आधा वो हुआ, पूरा तो गया नहीं तो ये अर्धवृत्त बन गया। अब हमने क्या बोला सर, अब अक्षांश समांतर रेखाओं से भिन्न सभी जो देशांतरी यामोत्तर की लंबाई है वो समान है। यहाँ पे देखिए लंबाई सबकी घटती जा रही थी अक्षांश में, लेकिन देशांतरी यामोत्तर की जो भी लंबाई है वो बराबर है, ठीक है। अब इन्हें क्या करना था, सिर्फ मुख्य संख्या जो होती है उसके टर्म्स में उसको रिप्रेजेंट कर देते हैं। अब देखिए सारे देश थे, अब बोले कि भैया हमारे देश के थ्रू जो है उसको हम प्रधान यामोत्तर मानेंगे, किस दूसरे देश ने बोला नहीं हमारे वाले को प्रधान यामोत्तर मानना चाहिए। तो अल्टीमेटली देखिए जो इंग्लैंड था वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंट्री थी, इसलिए हमने मान लिया कि ग्रीनिच, जो ग्रीनिच है जो इंग्लैंड में है, तो वहां से जो आपकी ब्रिटिश राजकीय वैधशाला है, क्या है सर ब्रिटिश, ये देख लीजिए ब्रिटिश राजकीय वैधशाला है, तो वहां से जो घुस, जो आपकी यामोत्तर इंटर करते हुए जाएगा वहां से उसको हम बोल देंगे वो है हमारा प्रमुख यामोत्तर। क्या है सर, प्रमुख यामोत्तर। तो अब हमने मान लिया कि प्रमुख यामोत्तर हमने डिसाइड कर लिया, ये देखिए। तो अब हमने प्रमुख या तो इसके इधर चलेंगे तो हम क्या बोलेंगे सर, हम बढ़ रहे हैं पूर्व की तरफ, और इधर चलेंगे तो हम बोलेंगे हम बढ़ रहे हैं सर दक्षिण की तरफ। इसी प्रॉपर्टी का यूज करती है आपकी ओला, आपकी उबे। तो मुझे उम्मीद है आपको दोनों के बीच अंतर समझ में आ गया होगा। अभी आप इसको एक बार पढ़ लीजिए, बहुत ईजी बन जाएगा, बहुत आराम से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब देख लीजिए इसका उपयोग क्या है। अब ये देखिए, समझिएगा, पृथ्वी हमारी घूमती कैसे सर, ये हमारा जो हो गया पश्चिम हो गया, पश्चिम से पूर्व घूमती है, ठीक है। अब देख लीजिए, ये सपोज करिए आपका सूर्य है, तो ये वाला तो आगे रहेगा ना, ये सामने दिख रहा है सूर्य के, तो यहाँ पे जो भी टाइम होगा, क्योंकि हमने इसको मान लिया सर ये एक स्टैंडर्ड टाइम है, तो ये वाला जो पोर्शन है सर, ये वाला पोर्शन ये इससे टाइम आगे रहेगा, ये वाला जो पोर्शन है इसका टाइम इससे पीछे रहेगा, ठीक है। और अच्छे से इसको आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि देशांतर और समय का क्या रिश्ता है। इसके लिए हम अगले पेज पे आ जाते हैं, ये भी फिगर मैं भी आपसे एक्सप्लेन करूंगा। देखिए ये है समय को नापने के लिए सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा और ग्रहों की गति है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त प्रतिदिन होता है, इसलिए स्वाभाविक है कि पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है। स्थानीय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनने वाली परछाई से लगाया जा सकता है, जो दोपहर में सबसे छोटी और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। अब आप ऐसे समझ लीजिए, आप अपने कम, कमरे में अगर हैं एंड आपके लाइट है और आप जस्ट इसके जब नीचे खड़े होते हैं तो आपकी जो शैडो है ना वो बहुत छोटी बनती है, और जितना दूर खड़े होते हैं आपकी उतनी बड़ी रेखा बनती चली जाती है, मतलब उतनी बड़ी आपकी जो शैडो है या छाया है वो बनती चली जाती है। तो जब सूर्य आपके खोपड़ी के सीधे ऊपर होता है ना सर, तो आपकी जो छाया है वो सबसे छोटी बनती है और हम क्या कहते हैं सर, दोपहर हो रही है। और जब सूर्य आपकी खोपड़ी के ऊपर नहीं होता है, टेढ़ा आ रहा होता है, तो आपकी रेखा जो है वो लंबी हो जाती है, मतलब जो आपकी छाया है, तो हम क्या कहते हैं सर, ये सायंकाल हो रहा है या फिर सूर्योदय हो रहा है। ठीक है, तो दोस्तों पहली चीज ये समझ लीजिए हमने। अब देखिए, अब मैं आपको एक चीज दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, उसको मैं बताने के लिए सबसे पहले ये चीज आप देख लीजिए। देखिए अब ये देखिए आपका सूर्य है, आपकी धरती इसके अराउंड चक्कर लगा रही है, ये रही आपकी धरती। तो थोड़ा सा हम दिखाते हैं आपको, देखिए कैसे चक्कर लगा रही है। अब देखिएगा, हमें बेसिकली टाइम डिस्कस करना था। ये देखिए थोड़ा सा हम आगे आ जाते हैं, ये भी आपके काम का नहीं है। ये देखिए, अब जब सूर्य है, ये आपका सूर्य है एंड धरती जो है, जब इसका जो आपका, मैंने आपको बताया था ना सर, प्रधान यामोत्तर, क्या बताया था सर, प्रधान यामोत्तर। अब देखिए होता क्या है, जो ये प्रमुख यामोत्तर या प्रधान यामोत्तर होता है जो ग्रीन ग्रीनविच पे है, ये जब सूर्य है ये सब डायरेक्ट इसके ओवरहेड होता है, मतलब ऊपर होता है, खोपड़ी के ऊपर होता है। तो इस लाइन पे जितने भी जगहें हैं, जितनी भी इस लाइन पे जगह होंगी वहां पे क्या होगा सर, मिड डे या फिर दोपहर हो रही होगी। ठीक है, क्या हो रही होगी सर, दोपहर हो रही होगी। अब देखिए सूर्य अपनी गर्मी छोड़ रहा है। अब ये देखिएगा थोड़ा सा, अब हो क्या रहा है, यहाँ पे आपका दोपहर हो रही है, क्यों, क्योंकि सूर्य अपनी गर्मी छोड़ रहा था, सूर्य इस समय डायरेक्ट इसके ऊपर है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए थोड़ा सा मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये समझिएगा। अब हो क्या रहा है, अर्थ कैसे मूव करती है, वेस्ट टू ईस्ट, ये वेस्ट है ईस्ट, तो ऐसे घूम रही है धरती। ठीक है, तो ये वाला पोजीशन, तो क्या हो रहा है कि ये वाला पोजीशन आगे बढ़ता चला जा रहा है। ठीक है, ये वाला पोजीशन आगे बढ़ता चला जा रहा है, तो यानी कि ये वाला जो एरिया होगा इसमें सूर्य उगता हुआ पहले दिखाई देगा, और इसलिए इससे रिलेटेड ये वाला जो पोजीशन है यहाँ पे समय जो है वो थोड़ा सा आगे चलेगा। थोड़ा सा एक फिगर से आप और अच्छे से इसमें देखते हुए समझ लीजिए। ये देखिए, ये आपकी धरती घूम रही है, ये देखिए ये आगे बढ़ रहा है, और लेकिन इससे आगे वाला तो पहले ही आगे था, तो उसका टाइम तो ऑटोमेटिकली आगे होना होगा। ये देखिए, ये आपकी धरती घूमती चली जा रही है, ये देखिए वन सिक्स वन एट्टी डिग्री घूम गया। अब ये फिर घूमती चली जाए, तो ये वाला एरिया आप देखेंगे कभी किसी भी टाइम पे इससे तो आगे था, तो ये देखिए ये आपका ग्रीनविच, तो ये इसीलिए क्योंकि ऐसे घूम रही है पृथ्वी, तो इसके चलते ये वाला जो एरिया है इसमें यहाँ पे टाइम आगे चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो मुझे उम्मीद है ये चीज़ आपको थोड़ी सी समझ में आ गई होगी। तो अब यही बातें हुई हैं देखिए इस चैप्टर में बेसिकली टाइम के बारे में बताने के लिए। तो ये मैं थोड़ा सा आ जाता हूँ वापस आपके इस चैप्टर में। अब देखिए, तो ये चीज़ आपने समझ ली। अब मैं थोड़ा सा इस फिगर से आपको थोड़ा सा और अच्छे से बता दूंगा, तो आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा।
ये देखिए, ये आपका फिगर है, मैंने रोटेट करने की कोशिश की, रोटेट हुआ नहीं वैसे, ओके ये रोटेट हो गया। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा इसको बड़ा भी कर लेते हैं। ये देखिए, इनफैक्ट इसको छोड़ देते हैं हम, थोड़ा और अच्छा फिगर पे आ जाते हैं। ये देखिए, ये आप समझिएगा कि क्या हो रहा है। ये देखिए, ये आपका जो है ये प्रधान यामोत्तर है, ये जो आया है, ठीक है। अब ये वाला जो पोर्शन था वो था सर आपका ईस्ट, ये वाला पोजीशन था वो था आपका वेस्ट या फिर पूर्व पश्चिम, ठीक है। अब सूर्य किसी भी टाइम पे जब यहाँ पे डायरेक्टली ऊपर है, आपकी खोपड़ी के ऊपर है, सिर के ऊपर है, तो हम क्या कहते हैं सर यहाँ पे हो रही है दोपहर। लेकिन क्योंकि पृथ्वी हमारी ऐसे घूम रही है ना, पृथ्वी तो ऐसे घूम रही है वेस्ट टू ईस्ट, तो ये वाला जो रीजन होगा यहाँ पे तो सूर्य ऑलरेडी उग चुका होगा, तो उग चुका होगा तो यहाँ पे अगर सर दोपहर का एक बज रहा होगा तो इससे इस टाइम पे एक से ज्यादा ही बज रहा होगा। तो हमने क्या किया, पूरी पृथ्वी को 24 भाग में बांट दिया और 24 टाइम जोन्स में बांट दिया। तो हमने डिसाइड कर लिया, जैसे ये वाला देखिए ये प्लस वन वाला है, तो ये वाला भाग जो है यहाँ पे एक घंटा आगे होगा, दो घंटे आगे होंगे, तीन घंटे आगे होंगे, इस तरह से ये देखिए पूरा पोजीशनिंग दिखाई हुई है, छह घंटे आगे होगा। जैसे हमारी धरती है, ये जो हमारा इंडिया है ये थोड़ा सा यहाँ से लिया गया है, मिर्जापुर से पास होते एक लाइन ली गई है। जो हमारे स्टैंडर्ड मेरिडियन है दोस्तों, या मानक समय जो है, ये हमारा 87 एंड हाफ डिग्री को हमने ले लिया, जो हमारी भारत के लगभग लगभग 20 से क्रॉस करता है। तो इसके चलते हमारा जो टाइम है सर वो साढ़े पाँच घंटे आगे चलता है इंग्लैंड के टाइम से। क्यों दोस्तों, देखिए 360 डिग्री पूरा धरती घूमती होगी तब जाके आपका 24 घंटे हो रहे होंगे, is equal to 24 hours. यही आपका दिन है। एक दिन में धरती पूरी घूम जाती है, मतलब एक ये धरती है और पूरा जब घूम जाती है, पूरा घूर्णन कर लेती है, तो हम कहते हैं कि पूरी पृथ्वी घूम गई, एक दिन हो गया, मतलब 24 घंटे हो गए। लेकिन धरती घूमी कितनी, 360 डिग्री। तो एक घंटे की बात करें तो पृथ्वी कितना घूमी, 360 बटे चौबीस, इसको हम कितना कह देंगे, 15 डिग्री। तो पंद्रह, हर 15 डिग्री प्रेजेंट करेगा कि सर, मतलब हर 15 डिग्री एक घंटे को रिप्रेजेंट करेगा, हर 15 डिग्री एक घंटे को रिप्रेजेंट करेगा, हर पंद्रह हर 15 डिग्री 15 अंश एक घंटे को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है दोस्तों, इसका मतलब अगर हम 15 डिग्री या, और अब इसको देख लीजिए, लिख लीजिए 60 मिनट, इसको लिख रहने दीजिए 15 डिग्री, यानी कि एक डिग्री किसको रिप्रेजेंट करेगा सर, 4 मिनट को रिप्रेजेंट करेगा। यानी कि ए हर एक डिग्री पे आप मूव करते हुए इधर आप 4 मिनट आगे बढ़ जाते हैं और हर एक डिग्री पे मूव करते हुए इधर आप 4 मिनट पीछे चले जाते हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, हमने एक स्टैंडर्ड लेकर रखा है कि हर 4-4 मिनट का गैप करेंगे तो कभी एक कंट्री से दूसरी कंट्री में भी व्यापार करना होगा, कुछ भी करना होगा, तो वहां के टाइम के साथ आप बहुत पूरी तरह से मैनेज नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमने एक एक घंटे के लिए एक एक घंटे का वो बांट दिया है, टाइम जोन बना दिया। अब थोड़ा सा देख लीजिए, अब क्या होता है ना सर, ये देखिए जब ये 180 डिग्री इधर और ये 180 डिग्री इधर, 180 डिग्री इधर आप जाते तो आप 12 घंटे आगे चले जाते हैं और 180 डिग्री इधर चले जाते तो आप 12 घंटे पीछे चले जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो लाइन बनती है सर इंटरनेशनल डेट लाइन, जो कि 180 डिग्री पे बनती है, और इसको आप जैसे ही क्रॉस करते हैं आप एक दिन पीछे चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए इधर से सर माइनस बारह, इधर से प्लस बारह, यही वो रेखा है जो कोइंसाइड कर रही है। और ये देखिए इधर से हमने इधर बढ़ा, तो यहाँ पे जब देखिए 1 जनवरी होगी तो यहाँ के लोग यानी कि इधर के लोग टोटल लोग, ये लोग क्या बोलेंगे सर अभी हमारा तो 31 दिसंबर ही है। टोटल लोग कहना ठीक नहीं होगा बेसिकली क्रॉस लेकिन करते ही तुरंत एक दिन का डिफरेंस आ जाएगा, क्योंकि इनके बीच तो थोड़ा टाइम का डिफरेंस चला होगा 5 घंटे 6 घंटे का, लेकिन टोटल के मत कहिए, टोटल गलत हो जाएगा, आई एम सॉरी. लेकिन ये देख लीजिए यहाँ तक आते आते 12 घंटे आप आगे बढ़ गए हैं, लेकिन यहाँ तक इधर से आप 12 घंटे पीछे चले गए थे, इसलिए इनके बीच का जैसे आप ये लाइन क्रॉस करते हैं आप 24 घंटे पीछे चले जाते हैं और आप कहते हैं आपने एक दिन गेन कर लिया। मतलब अगर इधर ट्यूसडे हो रहा होगा दोस्तों तो यहाँ पे हो रहा होगा मंडे। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज आप समझ लीजिएगा, नहीं समझ में आया तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दीजिएगा, आपका ये भाई आपके लिए दोबारा ये एक्सप्लेन करेगा। अब मैं दोबारा इसे घुमा देता हूँ, ये देख लीजिए। अब देखिए, क्योंकि यही चीज मैं आपसे बताई कि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की तरफ चक्कर लगाती है, तो वो स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है उस उनका समय ग्रीनविच समय से आगे होता है, और जो पश्चिम में उनका समय पीछे होता है। तो ये चीज मैंने आपसे डिस्कस की है दोस्तों, नहीं समझ में आएगा देखिए तो मुझे जरूर बताएगा। हम मानक समय क्यों मानते हैं? मानक समय देखिए इसलिए मानते हैं क्योंकि देखिए धरती है, ये जो हमारी जो भारत है, ये जो 68 डिग्री है ये आपका नॉर्थ वेस्टर्न लैटिट्यूड है, यहाँ सॉरी लॉन्गिट्यूड है 68 डिग्री या उत्तर है ये, और यहाँ पे देखिए 97 डिग्री पूर्व है, तो इनके बीच का लगभग लगभग जो टाइम गैप आएगा वो 2 घंटे जाएगा। तो सपोज के यहाँ पे 7 बज रहा है, तो हम ये थोड़ी बोलेंगे यहाँ पे 5 बज रहा है। एटलीस्ट एक पूरे हिंदुस्तान के लिए तो आपको एक समय लेना पड़ेगा ना, ताकि आपका कन्वीनियंस बना रहा है, इसीलिए हमने बीच का एक ले लिया। 1 घंटा भैया तुम्हें एडजस्ट करो, 1 घंटा भैया तुम लोग एडजस्ट कर लो। बीच का बना ये जो मिर्जापुर से लाइन क्रॉस होती है 82 एंड हाफ डिग्री को हम पूर्व को हमने मान लिया कि हमारा मानक है, स्टैंडर्ड है, मानक समय है, ताकि हम समय को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें। तो यही चीज इसलिए बताया गया। ये देखिए वेस्ट, वेस्टर्न मोस्ट स्टेट जो इंडिया का पश्चिम मोस्ट जो स्टेट है वो गुजरात है, और जो आपका पूर्वी जो आपका राज्य है वो है आपका अरुणाचल प्रदेश। ये क्वेश्चन आया था आपका आईएएस प्रीलिम्स 2016 में, एंड वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्सप्लेन करते समय आसाम का यूज किया है। ऑल्दो ये इसने कहा नहीं है कि पश्चिम में सॉरी पूरब में सबसे सबसे ज्यादा पूर्व में आपका आसाम है, लेकिन कुछ बच्चे यहाँ से कंफ्यूज होकर उन्होंने आंसर गलत कर दिया था। उसके बाद देखिए ये चीज बताई गई है कि रूस में 11 मानक समय को अपनाया गया है, पृथ्वी को एक छोड़ एक एक घंटे वाले 24 समय क्षेत्र में बांटा गया है। टाइम जोन जो मैं आपसे कहता समय क्षेत्र, इस प्रकार प्रत्येक समय क्षेत्र 15 डिग्री देशांतर तक के क्षेत्र को दर्शाता है। यही है वो समय क्षेत्र जिसकी बात हो रही थी, एक एक घंटे का समय क्षेत्र है ये दोस्तों, 24 समय क्षेत्र हैं। तो ये चीज देखिए मैंने आपसे ये वाला दूसरा अध्याय जो है वो डिस्कस कर लिया। अगर आपको इस सेशन अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करके बताइए, नहीं अच्छा लगा हो दोस्तों तो भी बताइए, कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हैं मैं करूं तो भी मुझे बताइए, ताकि मैं आपके लिए इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियोज लेके आता रहूं। दोस्तों ये कुछ प्रश्न है जो जरूर करिएगा, कोई भी कंफ्यूजन होने पे सर कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिए, आपका ये भाई दोबारा उसको डिस्कस करेगा। उम्मीद है आपको ये मेरी कोशिश जो है, देखिए मैं मेरी ने जो पढ़ाई की है वो की तो मैंने अंग्रेजी माध्यम से, लेकिन मैं हिंदी माध्यम के बच्चों को भी पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाता हूँ आप लोगों के लिए, तो मैं थोड़ा सा आपसे बस इतना पार्टिसिपेशन चाहता हूँ कि दोस्तों आप मुझे थोड़ा सा गाइड करते रहिए कि मैं और अच्छे वीडियोज आपके लिए कैसे बना सकता हूँ, क्योंकि टाइम के साथ देखिए और अच्छा मैं आपको पढ़ाता चला जाऊंगा, लेकिन कोई भी प्रश्न है जो या फिर कोई भी चीज़ है जो मैं हो सकता है एक्सप्लेन आपको ना कर पाया हूँ अच्छे से, तो मुझे बताइए ताकि मैं आपको और अच्छे से मैं देखिए एक्सप्लेन कर दूं। देखिए मेरा पर्पज इतना सा है कि मैं अगर आपको पढ़ा रहा हूं तो आपको समझ में आना चाहिए, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो ये निरर्थक हो जाएगा बनाना वीडियो, इसलिए कमेंट सेक्शन में जरूर पोस्ट करिएगा। Thank you very much. It was Nilesh Kumar Singh. It was a pleasure teaching you. Bye bye, good night.